हाय एवरीबॉडी, आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं PLANT KINGDOM का लेक्चर नंबर 04। PLANT KINGDOM का जो लेक्चर नंबर 03 था, जो बस इसके पहले वाला लेक्चर था, वहां पर हमने हैप्लॉन्टिक, डिप्लॉन्टिक और Haplodiplontic life cycle को इन डेप्थ स्टडी कर लिया था और उनके रिलेटेड सारे एग्जाम्पल्स को भी जान लिए थे। तो फिर यहाँ पर देखिए, आपका PLANT KINGDOM का जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट था वो पहले लेक्चर में ही कंप्लीट हो गया था। मतलब मैंने जैसे प्रॉमिस किया था, PLANT KINGDOM का पहले इंट्रोडक्शन वाला पार्ट होगा, फिर जैसे एनसीईआरटी में जैसे सीक्वेंस दिया हुआ है, जैसे कि आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ लेंगे सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशंस, फिर, अ, उसके बाद के लेक्चर में जो कॉन्सिक्वेंस लेक्चर होगा वहाँ पर हम लोग algae को पढ़ लेंगे, फिर bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm को इस सीक्वेंस में अभी हम मूव ऑन करेंगे। तो फिर आज का जो लेक्चर होगा स्पेसिफिकली उसमें हम लोग सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशंस पढ़ेंगे। आपकी एनसीईआरटी बुक में तीनों सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION दिया हुआ है। तीनों सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION क्या क्या है? पहला हो जाएगा आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION, फिर हो जाएगा natural system of CLASSIFICATION and then last में आएगा हमारा फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION। तो इन तीनों सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION को आज के क्लास में हम लोग इन डेप्थ स्टडी करेंगे और उनके बारे में सब कुछ आज के क्लास में ही हम लोग जान लेंगे। तो फिर सभी इधर उधर देखना बंद कर दीजिए, अपने सामने एक पेन, कॉपी और एनसीईआरटी बुक लेकर बैठ जाए। मैं हूं Sayan Majumder और आप देख रहे हैं studydiversity। So let's start our today's topic. तो चलिए आज का टॉपिक हम लोग शुरू कर लेते हैं, जो कि है सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION। सभी हेडिंग दे लीजिए, system of CLASSIFICATION। System of CLASSIFICATION में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION। तो फिर सभी अभी सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION के नीचे एक सब हेडिंग दे लीजिए, artificial system of CLASSIFICATION। Artificial system of CLASSIFICATION आपको अगर समझाना हो तो फिर बेस्ट वे कैसा होगा पता है? बेस्ट वे ये होगा, मैं दोनों प्लांट अभी ड्रॉ करूंगा और उन दोनों प्लांट का आपके सामने अभी इसी वक्त हम लोग आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION कर लेंगे। देखिए मैं दोनों प्लांट अभी ड्रॉ करता हूं, उसके बाद आपके सामने अभी के अभी हम लोग आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION कर देंगे उन दोनों प्लांट का। यह बेस्ट वे हो जाएगा। देखिए मैं प्लांट ए लिख देता हूं, प्लांट सपोज इसको ए नाम दे दिया और एक नाम दे दूंगा मैं प्लांट बी। ये मैंने प्लांट बी लिख दिया। अभी देखिए इसको ड्रॉ करना होगा, चलिए ड्रॉ भी कर लेते हैं। ये मैंने प्लांट ए को ड्रॉ कर दिया। अभी प्लांट बी को ड्रॉ करते हैं। देखिए अच्छा ठीक है, sorry for my worst drawing, मतलब मैंने जैसे आपको समझ आएगा वैसे ही थोड़ा-थोड़ा ड्रॉ कर दिया। अभी देखिए हम लोग इस प्लांट के कौन सा कैरेक्टर पकड़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे gross superficial and morphological character. मतलब हम लोग पहले लीफ का कैरेक्टर पकड़ सकते हैं। चलिए हम लोग देख लेंगे अभी इसका लीफ के कुछ कैरेक्टर्स देख लीजिए। अच्छा, हम लोग लीफ के कौन-कौन सा कैरेक्टर देख लेंगे, हम लोग पहले लिख के देख लेंगे कलर। हम लोग लिख सकते हैं कलर। अच्छा, कलर लिख दिया। कलर सपोज यहाँ पर तो कोई कलर आपको दिखेगा नहीं, सपोज इस लीफ का कलर हो गया, मैं लिखूंगा इस लीफ को ग्रीन कलर। इस लीफ का कलर सपोज मैं लिख दूंगा ग्रीन, और इस लीफ को मैं लिख दूंगा ऑरेंज कलर। मतलब लीफ ऑरेंज कलर का नहीं होता है, मैं वैसे ऐसे ही आपको इमेजिनरी बोल रहा हूं, ऑरेंज कलर, ऑरेंज कलर, इस लीफ का ऑरेंज कलर हो गया। फिर मैं नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ मूव ऑन करूंगा जो कि हो जाएगा इसका हैबिट। अच्छा, फिर हम लोग हैबिट में चले जाएंगे। देखिए इस लीफ का हैबिट मैं क्या बोल सकता हूँ, इस लीफ का हैबिट मैं बोल सकता हूँ नॉट डेंसली पैक्ड, और इस लीफ का हैबिट मैं क्या लिख सकता हूँ, इस लीफ का हैबिट मैं लिखूंगा इट इज डेंसली पैक्ड, या फिर is this plant have densely packed leaf. हम लोग हैबिट में लिख देंगे डेंसली, नॉट डेंसली पैक्ड, इसमें नॉट डेंसली पैक्ड, और इसमें क्या लिखेंगे, it is densely packed, it has densely packed leaves. मैं कंप्लीट नहीं लिख रहा हूं, थोड़ा स्पेस का इशू है इसलिए। अच्छा, फिर हम लोग नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ मूव ऑन करेंगे जो कि है हमारा शेप। अच्छा, शेप में हम लोग प्लांट ए को क्या लिखेंगे, शेप में हम लोग प्लांट ए को लिखेंगे it has oval shape leaves. मैं, मैं लिख दूंगा ओवल, मैं बस ओवल लिख रहा हूं आपको समझाने के लिए, इट हैज ओवल शेप लीव्स। अच्छा, प्लांट बी को देख के ही क्या लग रहा है, इट हैज कोनिकल या फिर पॉइंटेड लीव्स। शेप में लिख देंगे कोनिकल या फिर पॉइंटेड, कोनिकल या फिर पॉइंटेड, कोनिकल या फिर पॉइंटेड लीव्स। अच्छा, फिर हम लोग लिखेंगे नंबर ऑफ लीव्स, जो हमारा नेक्स्ट क्राइटेरिया हो जाएगा। हम लोग लिख देंगे नंबर ऑफ लीव्स।
अच्छा, नंबर ऑफ लीव्स में हम लोग इसको लिख देंगे it has lesser number of leaves, या फिर लिख सकते हैं it has few number of leaves plant A में। और प्लांट बी में क्या लिखेंगे, it has more number of leaves या फिर it has large number of leaves, इसको ऐसे ही लिखेंगे। फिर हम लोग लिख देंगे it has few, few number of leaves और इसको लिख देंगे लार्ज नंबर ऑफ लीव्स। अच्छा, इसको पूरा कंप्लीट कर देता हूं, नहीं तो आपको डाउट हो जाएगा। अच्छा, तो फिर मैंने अभी के अभी आपके सामने आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को पूरा कर दिया। देखिए, मैंने दो प्लांट लिया, plant A and plant B. Plant A और प्लांट बी को मैंने आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन किया। इसका मेन मोटो क्या है, मतलब मैंने जो सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ाया अभी, इसका मेन मोटो क्या होगा कि प्लांट ए और प्लांट बी के कैरेक्टर अगर सिमिलर हो तो फिर उसको हम सेम ग्रुप में रखेंगे, अगर उसके कैरेक्टर डिफरेंट हो तो फिर उस दोनों को हम लोग डिफरेंट ग्रुप में रख देंगे। यही हमारा मेन मोटो होगा। तो फिर हम लोग अभी कैरेक्टर्स को मैच करेंगे। देख लीजिए, प्लांट ए में कलर होगा ग्रीन और प्लांट बी में कलर हो गया ऑरेंज। और अभी एक चीज सुन लीजिए अच्छे तरह से, मैंने जो ये चारों क्राइटेरिया लिखा हूं, मतलब colour, habit, shape, number of leaves, ये चारों क्राइटेरिया हो जाएगा हमारा लीफ के लिए। मतलब हम लोग बोलेंगे कलर ऑफ लीफ, हम लोग बोलेंगे हैबिट ऑफ लीफ, हम लोग बोलेंगे फिर शेप ऑफ लीफ, हम लोग बोलेंगे नंबर ऑफ लीव्स। ये चारों क्राइटेरिया जो मैंने लिखा हूं, ये चारों क्राइटेरिया लीफ के लिए है। अच्छा ठीक है, अभी देख लीजिए अच्छी तरह से। देखिए कलर, लीफ का प्लांट ए का कलर क्या हो जाएगा, प्लांट ए में ग्रीन कलर ऑफ लीव्स पाया जाता है और प्लांट बी जो हो जाएगा इसमें ऑरेंज कलर ऑफ लीव्स पाया जा रहा है। हैबिट, हैबिट ऑफ लीव्स में हम लोग क्या लिखेंगे, leaves will be loosely packed या फिर नॉट डेंसली पैक्ड लीव्स। और प्लांट बी में क्या लिखेंगे, it has densely packed leaves. और शेप ऑफ लीव्स में आपको दिख ही रहा है, it has oval shaped leaves plant A में लिख देंगे, और प्लांट बी में लिख देंगे इट हैज कोनिकल या फिर पॉइंटेड लीव्स। अच्छा, प्लांट ए में नंबर ऑफ लीव्स आपको दिख ही रहा है, यहाँ पर तीन पत्ती मैं ड्रॉ किया हूँ, मतलब इट हैज फ्यू लीव्स या फिर नंबर ऑफ लीव्स बहुत कम हो जाएगा। और प्लांट बी में देखिए कितना सारा लीव्स मैंने ड्रॉ किया हूँ, तो फिर plant B has larger number of leaves. अभी देखिए इन दोनों प्लांट में कोई भी क्राइटेरिया मैच नहीं कर रहा है, तो फिर इन दोनों प्लांट को क्या आपको, आपको क्या लगता है, मैं इन दोनों प्लांट को एक ग्रुप में रखूंगा या फिर अलग-अलग ग्रुप में रख दूंगा? आपको क्या लग रहा है बोलिए? इन दोनों प्लांट को मैं जरूर और जरूर अलग-अलग ग्रुप में रख दूंगा, क्योंकि इन दोनों प्लांट का कोई भी क्राइटेरिया मैच नहीं कर रहा है। तो फिर अभी के लिए आप इसे जल्दी से नोट कर लीजिए, मतलब ये दोनों प्लांट ए और प्लांट बी को जो मैंने आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में क्लासिफाई किया, इसको आप जल्दी से लिख लीजिए। फिर हम लोग देख लेंगे आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स, तो फिर इसे जल्दी से लिख लीजिए।
सो आई थिंक अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ें लिख लिया होगा, तो फिर मैं अभी इसे मिटा सकता हूँ। अभी मिटाने के पहले आप लोग एक चीज़ देख लीजिए। देखिए मैं यहाँ पर कितना कैरेक्टर कंसीडर किया हूँ। मैं यहाँ पर क्या 100 कैरेक्टर पकड़ लिया, मतलब मैंने दोनों प्लांट का आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन या फिर आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन करने के लिए क्या मैंने 100 कैरेक्टर को कंसीडर किया या फिर मैंने 3 या फिर 4 कैरेक्टर को पकड़ लिया और उनके बेसिस पर ही मैंने आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन दोनों प्लांट्स का कर दिया। तो फिर यहाँ पर हम लोग एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख सकते हैं, this system of classification is based on few characters, जो कि आपके एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है। तो फिर देखिए, क्योंकि यहाँ पर भी देखिए मैंने 4 ही कैरेक्टर कंसीडर किया हूँ, तो फिर हम लोग लिख सकते हैं कि 3 या फिर 4 कैरेक्टर मैक्स टू मैक्स हम लोग पकड़ लेंगे, उनके बेसिस पर ही हम लोग आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। तो फिर अभी मैं इसे मिटा देता हूँ, फिर मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख दूंगा। तो फिर हम लोग आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में पहला पॉइंट लिख लेंगे, it is based on few characters. चलिए लिख लेते हैं इसे। फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट लिख सकते हैं कि this system of classification was the earliest या फिर most primitive system of classification, क्योंकि यही सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बहुत पहले या फिर सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था। तो फिर हम लिखेंगे अर्लीएस्ट सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। अच्छा, this system of classification is the most primitive system of classification. फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं, अभी जब मैंने दो प्लांट को आपके सामने क्लासीफाई किया आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के माध्यम से, तो फिर आप लोगों ने क्या देखा था, मैंने सारा कैरेक्टर लीव्स का पकड़ा था। तो फिर हम लोग ऐसा लिख सकते हैं कि this system of classification is based on gross superficial and morphological characters. Gross superficial morphological characters का मतलब क्या है, प्लांट के बाहरी, मतलब प्लांट के बॉडी स्ट्रक्चरल या फिर जितने बाहरी स्ट्रक्चरल फीचर्स होंगे उन सभी को हम लोग कंसीडर कर लेंगे, जैसे कलर हो गया, शेप हो गया, साइज हो गया, नंबर ऑफ लीव्स, उन सारे कैरेक्टर्स को हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। मतलब gross superficial and morphological characters को हम लोग आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन यूज करते हैं for the classification of plants. तो फिर नेक्स्ट पॉइंट हम लोग लिखेंगे use gross superficial and morphological characters.
अच्छा, gross superficial and morphological character में कौन कौन सा आता है? बोलिए बोलिए बोलिए, आपको ही बोलना पड़ेगा। मैंने अभी के अभी जब लिखा था पूरा प्लांट का दो क्लासिफिकेशन किया था, अभी के अभी आपको बोला था। बोलिए, आप बोलिए, बोलना भाई, बोल बोल, मतलब कौन कौन सा मैंने कैरेक्टर लिखा था वही बोलिए आप। हाँ, आपने सही बोला। हम लोग लिखेंगे हैबिट ऑफ लीव्स, हम लोग लिखेंगे कलर ऑफ लीव्स, हम लोग लिखेंगे नंबर ऑफ लीव्स, हम लोग लिखेंगे शेप ऑफ लीफ। अच्छा, तो फिर मैं इसे लिख दूंगा habit, shape, colour and number of leaves. अच्छा, ये हो गया हमारा habit, shape and number of leaves वाला पॉइंट, या फिर gross superficial and morphological character वाला पॉइंट्स। फिर हम लोग इसके बारे में और लिख सकते हैं, this system of classification is based on vegetative character and androecium structure. अभी एंड्रोशियम स्ट्रक्चर का मतलब क्या है? एंड्रोशियम स्ट्रक्चर का मतलब है स्टेमन का स्ट्रक्चर, या फिर प्लांट में जो स्टेमन होता है उसका स्ट्रक्चर हम लोग कंसीडर कर लेते हैं। तो फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट में लिखेंगे बेस्ड ऑन vegetative character and क्या बोला आपको, एंड्रोशियम स्ट्रक्चर, एंड आपका हो जाएगा एंड्रोशियम स्ट्रक्चर। एंड्रोशियम स्ट्रक्चर में आपको किसका स्ट्रक्चर बताया? बोलना बबुआ बोल। एंड्रोशियम स्ट्रक्चर में मैंने किसका स्ट्रक्चर बताया? एंड्रोशियम स्ट्रक्चर में मैंने स्टेमन का स्ट्रक्चर बताया, मैंने बताया स्टेमन का स्ट्रक्चर। ये आपका पूरा स्टेमन हो गया। अच्छा, इसमें क्या आ जाएगा? इसमें आ जाएगा आपका एंथर। अच्छा, अभी आप बोलिए, मैं एंड्रोशियम स्ट्रक्चर बोला, एंड्रोशियम स्ट्रक्चर मतलब हम लोग कौन सा कैरेक्टर कंसीडर कर रहे हैं? हम लोग कंसीडर कर रहे हैं सेक्सुअल कैरेक्टर। देखिए मैं पहले ही बोला it is based on vegetative character. Vegetative character मतलब क्या है? वेजिटेटिव कैरेक्टर मतलब प्लांट का जितना भी एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स होगा वो सब कंसीडर करेंगे, जैसे कि मॉर्फोलॉजी ऑफ लीफ हो गया, फिर स्ट्रक्चर ऑफ स्टेम हो गया, या फिर साइज ऑफ द, या फिर हाइट ऑफ द प्लांट हो गया, वो सब चीजें वेजिटेटिव कैरेक्टर के अंदर आ जाता है। और जो एंड्रोशियम स्ट्रक्चर है यहाँ पर हम लोग मेनली फोकस करेंगे सेक्सुअल कैरेक्टर के ऊपर। तो फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा सेक्सुअल कैरेक्टर्स।
sexual characters. ये आपका हो गया एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो फिर अभी आप देख लीजिए, हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को भी देख रहे हैं और सेक्सुअल कैरेक्टर्स को भी देख रहे हैं। तो फिर मैं क्या ये नहीं बोल सकता या फिर आप क्या ये नहीं बोल सकते कि in this system of classification sexual characters and vegetative characters are given equal importance? क्योंकि देखिए हम लोग एक साथ में वेजिटेटिव कैरेक्टर्स को भी कंसिडर कर रहे हैं, हम लोग एक साथ में सेक्सुअल कैरेक्टर्स को भी कंसिडर कर रहे हैं। तो फिर we are giving equal importance, we are giving equal importance to sexual character and vegetative character. इन दोनों कैरेक्टर्स को हम लोग समान रूप से इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। तो फिर अभी हम लोग नेक्स्ट पॉइंट की तरफ मूव ऑन करेंगे कि this system of classification was proposed by whom? <laughs> कौन प्रपोज किया था इसका बोलिए। देखिए, artificial system of classification was based, um, proposed by many scientist. बहुत सारे साइंटिस्ट ने मिलकर आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को प्रपोज किया था, पर वन ऑफ देम जो आपके एनसीईआरटी बुक में लिखा हुआ है, the name of the scientist is Carolus Linnaeus. तो फिर उसको लिख देंगे, Carolus, Carolus Linnaeus was one of the scientist who proposed artificial system of classification. Carolus Linnaeus was the scientist who proposed artificial system of classification, या फिर one of the scientists who proposed artificial system of classification. अभी हम लोगों ने सारा इसका फीचर डिस्कस कर लिया। अब इसका तो कुछ डिमेरिट होगा, because this is not the ultimate system of classification that we follow today. तो फिर इसका कुछ डिमेरिट जरूर होगा। इसका देखिए, मैंने यहाँ पर बोला it gives equal importance to vegetative and sexual characters, यही इसका सबसे बड़ा डिमेरिट हो गया। <laughs> इसका सबसे बड़ा डिमेरिट यही हो गया कि this give equal importance to sexual and vegetative character. क्यों? मतलब मैं अगर सेक्सुअल और वेजिटेटिव कैरेक्टर को इक्वल इंपॉर्टेंस दे दिया तो फिर प्रॉब्लम क्या है उसमें, मतलब उसमें हानि क्या होगा? कुछ तो हानि नहीं है। क्या हानि होगा बोलिए? <laughs> देखिए, आपके एनसीईआरटी बुक में एक स्टेटमेंट लिखा है कि vegetative characters are affected by nature या फिर अफेक्टेड बाय एनवायरनमेंट मोस्टली। मतलब mostly vegetative characters are most often affected by the environment. अगर अफेक्टेड बाय द एनवायरनमेंट हो गया तो फिर वो चेंज हो गया या फिर वो प्लेस टू प्लेस वेरी करेगा, मोस्ट ऑफनली वेरी करता है वेजिटेटिव कैरेक्टर्स। इसलिए हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर्स से सेक्सुअल कैरेक्टर्स को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं। इसीलिए हम लोग इसके डीमेरिट में लिख देंगे डिमेरिट। डिमेरिट में हम लोग लिखेंगे Gives equal importance to vegetative and sexual character. Give equal importance to vegetative and sexual character. अब इसमें हानि क्या बोला मैंने? बोला vegetative characters are most often affected by environment. तो फिर इसे भी लिख देंगे, इसमें हानि होगा are most often affected by environment. अच्छा, मैंने आपको अभी एक स्टेटमेंट बताया कि vegetative character are mostly affected by the environment. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या है बताइए थोड़ा। Vegetative characters are mostly affected by environment, देख लीजिए अच्छे से। अगर आप लोग प्लेन एरिया में चले जाए, मतलब हम लोग तो मोस्टली प्लेन एरिया में ही रहते हैं, और आप लोग डेजर्ट एरिया में चले जाए, तो फिर आपको क्या डिफरेंस देखने को मिलेगा प्लांट में या फिर प्लांट के लीफ के स्ट्रक्चर में? चलिए देख लेते हैं, आइए देखिए। हम लोग अगर प्लेन एरिया में रहे तो फिर हमें मेनली ब्रॉड शेप लीव्स देखने को मिलेगा। हम लोग लीव्स में जनरली ऐसे ही देखते हैं या फिर ऐसे देखते हैं। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि हम लोग generally broad shape leaves plain area में देखने को मिलता है। पर अगर आप लोग डेजर्ट एरिया में चले जाए, डेजर्ट एरिया में क्या देखने को मिलेगा आपको? Mainly cactus types of plant देखने को मिलेगा। मतलब आपको मेनली ऐसे टाइप्स ऑफ प्लांट देखने को मिलेगा जिसमें क्या होगा, जिसमें थॉर्न्स प्रेजेंट होगा। थॉर्न्स क्या होता है? थॉर्न्स आर मॉडिफाइड लीव्स। क्यों मॉडिफाई होता है थॉर्न्स में? मतलब लीव्स क्यों थॉर्न्स में मॉडिफाई हो जाता है ये बताइए। क्योंकि in order to reduce transpiration water loss leaves are modified into thorns in desert. अच्छा, अगर आप अभी स्नो एरिया में चले जाए, लेट्स आप अभी स्नो एरिया में चले जाए, तो फिर आपको ट्री कैसे देखने को मिलेगा? तो फिर आपको मेनली ऐसे कोनिकल टाइप्स ऑफ ट्री देखने को मिलेगा, जिसमें क्या प्रेजेंट रहेगा, जिसमें भी pointed shapes, pointed leaf present रहता है। पॉइंटेड लीफ क्यों प्रेजेंट रहेगा स्नो एरिया में? In order to shed the snow fall on tree, tree जिससे कि लीफ में स्नो जम ना जाए, इसीलिए यहाँ पर स्नो यहाँ पर गिरेगा तो वो डायरेक्ट ग्राउंड में गिर जाएगा, इजी होगा। इसीलिए यहाँ पर देखिए मैंने तीन जगह पे लीव्स डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलता है। मतलब लीफ क्या है, लीफ है हमारा वेजिटेटिव कैरेक्टर। मतलब देखिए vegetative character environment to environment vary कर रहा है, place to place vegetative character change हो रहा है। मतलब क्या हो रहा है, मतलब vegetative character are mostly affected by environment. इसलिए हम लोग इस स्टेटमेंट को बोल सकते हैं कि vegetative character changes from place to place, vary from place to place. इसलिए हम लोग ऐसा लिखे हैं कि vegetative character are mostly affected by environment and sexual character are given more importance because sexual character are more stable. Sexual character क्या यहाँ पर चेंज हो रहा है, यहाँ पर भी प्लांट का, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जैसा होगा प्रिंसिपल वाइज वैसा ही होगा, सभी जगह पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सेम रहेगा या फिर सेक्सुअल जो कैरेक्टर है वो उतना वेरी नहीं करता है, पर जो वेजिटेटिव कैरेक्टर है वो पूरा फ्लिप फ्लॉप हो जाता है। इसलिए हम लोग बोले हैं कि इस vegetative character are given less importance because it is mostly affected by the environment. तो फिर ये हो गया आपका complete artificial system of classification. चलिए मिटाने से पहले आपको और एक बार रिवीजन करा देता हूं आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को। देखिए पहले ही हम लोग बोल सकते हैं artificial system of classification is based on few characters. फिर हम लोग क्या बोलेंगे, it is the most primitive, it is the most primitive system of classification. फिर हम लोग क्या लिखेंगे, use only gross superficial and morphological character. Gross superficial morphological character में कौन कौन सा कैरेक्टर बोलना भाई बोल। Gross superficial and morphological character में हम लोग कंसीडर करेंगे structure of leaf, shape of leaf, number of leaf and size of leaf. इन सभी कैरेक्टर को कंसीडर कर लेंगे gross superficial and morphological character में। फिर हम लोग बोल सकते हैं कि दिस, uh, कंसीडर या फिर this was based on vegetative character and on androecium structure. Androecium structure में हम लोग कौन सा स्ट्रक्चर देखते हैं, हम लोग स्टेमिन का स्ट्रक्चर देख लेंगे। और वेजिटेटिव कैरेक्टर तो आपको पता ही है कि एक्सटर्नल प्लांट का जितना भी मॉर्फोलॉजिकल फीचर होगा उसको हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर में कंसीडर कर लेते हैं। फिर हम लोग बोल देंगे कि आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो है that was proposed by many scientist. Many scientist propose artificial system of classification, but आपके एनसीईआरटी बुक में जिस साइंटिस्ट का नाम दिया हुआ है वो है Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus proposed artificial system of classification. फिर हम लोग बोल देंगे इसका एक डिमेरिट, डिमेरिट क्या है, it gives equal importance to vegetative and sexual character. So I hope अभी तक आपको पूरा artificial system of classification crystal clear way से समझ आ गया होगा। तो फिर इसे जल्दी से लिख लीजिए। चलिए आई थिंक अभी तक आप सभी लोगों ने ये सारा चीजें नोट कर लिया होगा, आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को नोट कर लिए होंगे। तो फिर मैं इसे अभी मिटा देता हूं।
चलिए अभी हम लोग स्टार्ट कर लेंगे हमारा सेकेंड सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION जो कि है नेचुरल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION। तो फिर चलिए सभी हेडिंग दे लीजिए नेचुरल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION। अच्छा चलिए, natural system of CLASSIFICATION is a more advance system of CLASSIFICATION than artificial system of CLASSIFICATION, क्योंकि ये उसके बाद डिस्कवर्ड हुआ था या फिर ये उसके बाद इंट्रोड्यूस किया गया था। तो फिर बोलिए क्या इंप्रूवमेंट किया गया नेचुरल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION में, आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION से क्या इंप्रूवमेंट किया गया? देखिए मैं बताता हूं। देखिए आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION में हम लोग ओनली ग्रॉस मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को कंसीडर करते हैं, पर यहाँ पर नेचुरल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION में हम लोग apart from gross morphological character we also consider internal features या फिर इंटरनल स्ट्रक्चर्स ऑफ प्लांट्स। तो फिर हम लोग इसे ही लिख देंगे आपको कि apart from gross morphological features we also consider internal features of plant. अच्छा, इंटरनल स्ट्रक्चर में हम लोग कौन-कौन सा कैरेक्टर कंसीडर करते हैं? इंटरनल कैरेक्टर में हम लोग या फिर इंटरनल स्ट्रक्चर में हम लोग कंसीडर करेंगे अल्ट्रा स्ट्रक्चर को, एनाटॉमी को, एम्ब्रायोलॉजी एंड फाइटोकेमिस्ट्री जैसे फीचर्स को हम लोग कंसीडर करते हैं। तो फिर मैं यहाँ पर लिख दूंगा, पहले हम लोग लिख देंगे एम्ब्रायोलॉजी, फिर हम लोग लिख देंगे फाइटोकेमिस्ट्री, फिर हम लोग लिखेंगे एनाटॉमी, फिर हम लोग लिखेंगे जो आखिरी होगा उसका अल्ट्रास्ट्रक्चर। अच्छा, ये आपका कुछ चार प्राइम फीचर्स हो गया जो कि हम लोग इंटरनल स्ट्रक्चर स्टडी करने के समय पढ़ते हैं या फिर उसको कंसीडर करते हैं। अच्छा, अभी हम लोग पढ़ लेंगे कुछ साइंटिस्टों के नाम जो कि हमारा नेचुरल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION को प्रपोज किए थे। देखिए, जैसे मैंने आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ CLASSIFICATION को पढ़ाने के समय बोला था कि artificial system of CLASSIFICATION was proposed by many scientist, पर हम लोग किसका नाम पढ़ते हैं? हम लोग के एनसीईआरटी के बुक में लीनियस, कैरोलस लीनियस का नाम दिया हुआ है, इसलिए हम लोग बोलेंगे कि Carolus Linnaeus propose artificial system of CLASSIFICATION। अभी जब नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो भी वो भी सेम होगा कि natural system of classification was proposed by many scientist, पर हमारे एनसीईआरटी बुक में दो साइंटिस्टों के नाम दिया हुआ है जो कि है जो George Bentham and Joseph Dalton Hooker. तो फिर हम लोग उस साइंटिस्ट के नाम अभी लिख देंगे। प्रपोज्ड बाय, हम लोग लिखेंगे जोसेफ डाल्टन हुकर। ये दोनों साइंटिस्ट है जिन्होंने मिलकर नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को प्रपोज किए थे। तो फिर चलिए ये मैं आपके लिए और एक बार रिवीजन कर देता हूँ। देखिए मित्रों, तो फिर बताइए कि नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में हम लोग क्या बोल सकते हैं। हम लोग बोल सकते हैं apart from gross morphological characters, we also consider here internal character. Internal character में कौन-कौन सा कैरेक्टर कंसीडर करेंगे? इंटरनल कैरेक्टर में हम लोग कंसीडर करेंगे एम्ब्रायोलॉजी को, हम लोग कंसीडर करेंगे फाइटोकेमिस्ट्री को, हम लोग कंसीडर करेंगे अल्ट्रास्ट्रक्चर को, हम लोग कंसीडर करेंगे एनाटॉमी को। इन सभी स्ट्रक्चर के मिलकर हम लोग इंटरनल स्ट्रक्चर को पढ़ लेते हैं। और इन को मतलब नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को किसने प्रपोज किया था? नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को प्रपोज किया था जॉर्ज बेंथम ने। और दोस्तों और एक साइंटिस्ट का नाम आपके एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है जो कि है जोसेफ डाल्टन हुकर। तो फिर ये हो गया आपका कुछ रिवीजन, मैंने कंप्लीट कर दिया आपका नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। तो फिर आप इसे जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन की तरफ मूव ऑन कर लेंगे। तो फिर इसे जल्दी से अभी लिख लीजिए। आई थिंक अभी तक आप सभी लोगों ने नेचुरल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को पूरा कंप्लीट कर लिए होंगे। तो फिर मैं इसे मिटा देता हूँ। चलिए अभी हम लोग पढ़ लेंगे हमारा थर्ड सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन जो कि है फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन। तो सभी जल्दी से हेडिंग दे लीजिए, phylogenetic system of classification. Phylogenetic system of classification. अच्छा, मैंने लिखा phylogenetic system of classification. Phylogeny जो वर्ड है उसका मीनिंग क्या है, क्या आपको पता है? मतलब मैं बायोलॉजी सेंस ऑफ व्यू से पूछ ही नहीं रहा हूँ, system of classification sense of view से पूछ ही नहीं रहा हूँ, मैं बस पूछ रहा हूँ जो फाइलोजेनी जो वर्ड है क्या उसे आपका मतलब फाइलोजेनी जो वर्ड है उसका मीनिंग आपको पता है?
देखिए मैं बताता हूँ, फाइलोजेनी जो वर्ड है उसका मीनिंग होता है इवोल्यूशनरी स्टडी। मतलब हम लोग इस क्लासिफिकेशन में या फिर इस पर्टिकुलर सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में दोनों ऑर्गेनिज्म या फिर एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म लेंगे, उसका इवोल्यूशनरी स्टडी करेंगे, उसका कॉमन एंसेस्टर निकालेंगे और उन सभी ऑर्गेनिज्म को एक ग्रुप में लाकर या फिर एक टैक्सा में लाकर रख देंगे। तो फिर मैं हम लोग पहला पॉइंट ही लिख सकते हैं, based on evolutionary relationship of various organisms. Based on evolutionary relationships among various organisms. अच्छा, सपोज मैं चार ऑर्गेनिजम्स को पकड़ लिया, देखिए एक सेकेंड, मैं सपोज इन चारों ऑर्गेनिजम्स को मैंने एक ग्रुप में रख दिया। उन चारों ऑर्गेनिजम्स को मैं बोलूंगा A, B, C and D. This A, B, C organisms we kept in a same group. तो फिर इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, मतलब according to phylogenetic system of classification अगर हमें इन चारों ऑर्गेनिज्म को सेम ग्रुप में रखना है तो फिर इनका जरूर कोई ना कोई कॉमन एंसेस्टर प्रेजेंट होगा। तो फिर हम लोग यहां पर लिख देंगे कि organisms kept in same group must have common ancestors. Kept in same group या फिर टैक्सा, हम लोग ग्रुप को टैक्सा ही बोलते हैं। आपको लिविंग वर्ल्ड में ये बोला था, एक कॉमन ग्रुप में जिस भी स्पीसीज को रखूंगा उस बेसिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन या फिर बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन हम लोग उस ग्रुप को टैक्सा कहते हैं, या फिर टैक्सा ब्रैकेट में लिख देंगे, क्योंकि आप देखेंगे आपके एनसीईआरटी बुक में यहाँ पर जो स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूँ वहां पर ग्रुप नहीं टैक्सा बोला है। अगर आपको कंफ्यूजन होगा तो फिर मैं बोल दिया और एक बार, taxa have common ancestors. We have common ancestors. Common ancestors का मतलब क्या है? कॉमन एंसेस्टर का मतलब ये होगा कि सपोज इन चारों ऑर्गेनिजम्स को हम लोग फाइलोजेनेटिक सिस्टम क्लासिफिकेशन के बेसिस में बोल रहे हैं, this organisms can be kept in same taxa. मतलब इन चारों ऑर्गेनिजम्स का, इन चारों ऑर्गेनिजम्स का एक सेम पूर्वज होगा, उनका एक ही पूर्वज होगा जिस पूर्वज से इवॉल्व होके, जिस पूर्वज से वेरियस मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन होके इसका एक सेम पूर्वज होगा। एक सेकंड बोल देता हूं, इसका एक सेम पूर्वज होगा जिस पूर्वज से वेरियस मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन होके ही हम लोग आज के डेट में इन चारों ऑर्गेनिजम्स को सेपरेटली देख पा रहे हैं। सेपरेटली इन चारों का इवोल्यूशन हुआ तो फिर इस पूर्वज से इन चारों का सेपरेट इवोल्यूशन हुआ, जिन सेपरेट इवोल्यूशन के वजह से ही हम लोग इन चारों को आज वेरियस मॉर्फोलॉजिकल फॉर्म में देख पा रहे हैं। पर इन चारों का पूर्वज, इन सभी का पूर्वज एक ही है, इन सभी का पूर्वज एक ही है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं organisms kept in same group must have common ancestor. इन सभी का पूर्वज एक ही है, उस पूर्वज से वेरियस मॉर्फोलॉजिकल इवोल्यूशन होके हम लोग आज उन ऑर्गेनिजम्स को देख पा रहे हैं और उनको क्लासिफाई कर रहे हैं एक सेपरेट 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 टैक्सा में। तो फिर ये आपका पूरा कवर हो गया, एंसेस्टर वाला पार्ट था, ये आपका पूरा कवर हो गया। अच्छा, फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में हम लोग नेक्स्ट पॉइंट क्या लिख सकते हैं? हम लोग नेक्स्ट पॉइंट ये लिखेंगे कि this system of classification was based on fossil evidences. हम लोग निकलेंगे बेस्ड ऑन फॉसिल एविडेंस। हम लोग फॉसिल एविडेंस के माध्यम से देख लेंगे कि उस कॉमन पूर्वज जो था, कॉमन एंसेस्टर जो था, उसका थोड़ा स्केलेटल स्ट्रक्चर, उसका थोड़ा मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर हम लोग देख लेंगे और हम लोग उसको क्रॉस मैच कर कर करके देख लेंगे कि कौन सा सबसे ज़्यादा मैच खा रहा है इस पूर्वज से, और जो इस कॉमन एंसेस्टर से मैच खाएगा, जिसका कैरेक्टर इस कॉमन एंसेस्टर से मैच खाएगा, उसको हम लोग सेपरेट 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 टैक्सा में प्लेस्ड कर देते हैं। अभी देखिए फॉसिल एविडेंसेस, मैंने बोल दिया कि this system of classification is based on fossil evidences. अभी देखिए इंडिया में ऐसा चलता है कि एक अगर आप आधार कार्ड या फिर वोटर कार्ड बनाने जाए तो फिर आदमी का ज़िंदगी गुजर जाता है। मतलब अगर मैं आज दिया तो फिर मैं शायद मेरा जब साठ सत्तर साल हो जाएगा <laughs> तभी मेरा आधार कार्ड या फिर वोटर कार्ड फिर से फॉर्म होगा। अगर आज मैंने खो दिया अपना एक बार आधार कार्ड, बहुत दुख होगा। मतलब मेडिकल आपका ना भी हो, अगर आपका आधार कार्ड खो जाए तो फिर अगर आप बनाने जाए उसको फिर से, तो फिर आपका पूरा ज़िंदगी निकल जाएगा। मेडिकल तो, तो वो भी फिर भी दो तीन अटेम्प्ट्स में आपका निकल जाएगा अगर आप ठीक तरह से तैयारी करो। तो फिर जहाँ पर आधार कार्ड बनने में इतना दिक्कत आता है, वहाँ पर ये तो प्लांट का फॉसिल है, ये तो प्लांट का फॉसिल है। ऐसा अक्सर होता है, it often happens that the fossils are not found, that fossil evidences are going missing day by day. अच्छा, फॉसिल एविडेंसेस अगर मिसिंग हो जाए तो फिर हम क्या रुक जाएंगे?
हम क्या रुक जाएंगे अगर फॉसिल एविडेंसेस हमें नहीं मिला? सपोज फॉसिल एविडेंसेस हमें नहीं मिला तो फिर क्या हम रुक जाएंगे? हम रुकने वाले पब्लिक हैं कि हम लोग अपना पूरा सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन रोक ही देंगे उस पर्टिकुलर सेक्टर के लिए? ऐसा क्या हो सकता है कभी? देखिए, हम लोग इंडियंस हैं, मैं जैसे बोलता हूं हम लोग इंडियंस हैं, हमने जुगाड़ ढूंढना आता है, हम लोग हैं जुगाड़ू पब्लिक, ठीक है। तो फिर हम लोग अगर को अगर फॉसिल एविडेंसेस नहीं मिला तो फिर हम लोग दूसरे टैक्सोनॉमिकल सिस्टम्स का सपोर्ट लेंगे। कौन सा कौन सा वो हो जाएगा? वो हो जाएगा हमारा न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी, वो हमारा हो जाएगा साइटोटैक्सोनॉमी एंड कीमोटैक्सोनॉमी। उन तीनों टैक्सोनॉमिकल सिस्टम्स का हेल्प लेके हम लोग इस फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन में वेरियस ऑर्गेनिजम्स को टैक्सा में प्लेस्ड कर दे सकते हैं। तो फिर यहाँ पर तो नहीं होगा स्पेस, अगर आप लोग इसे पूरा लिख लीजिए, अभी मैं इसको मिटा के फिर से न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी से शुरू कर लूंगा। तो फिर पहले आप इसे जल्दी से लिख लीजिए। चलिए, मैंने अभी जो आपको पॉइंट बोला, if fossil evidences are not found then क्या होगा, चलिए देख लेते हैं। इफ अच्छा, if fossil evidences are not found then we use information from other sources too. उन अदर सोर्सेज का नाम क्या क्या हो जाएगा, मैंने अभी क्या क्या बोला, उन अदर सोर्सेज में हम लोग पढ़ लेंगे कीमोटैक्सोनॉमी, हम लोग पढ़ लेंगे साइटोटैक्सोनॉमी, हम लोग पढ़ लेंगे न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। अच्छा, अभी हम लोग पहले ही पढ़ लेंगे, पूरा डिस्क्राइब कर लेंगे न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी को। तो सभी अभी हेडिंग दे लीजिए numerical taxonomy. Numerical taxonomy, numerical taxonomy को एक्सप्लेन करने से पहले मैं दो प्लान का पिक्चर ड्रॉ कर लूंगा। एक सेकंड रुक लीजिए। सपोज हमारे पास ये एक प्लांट हो गया, हम लोग और एक प्लांट को ड्रॉ कर लेंगे।
सपोज ये आपका दो प्लांट हो गया, हाँ, प्लांट ए और प्लांट बी। देखिए एक प्लांट में हजार एक कैरेक्टर हो सकता है। हाँ, जैसे मैं बोल सकता हूँ इसका यहाँ पर जो भी कैरेक्टर स्टडी किया जाएगा, यहाँ पर फ्लोरल कैरेक्टर या फिर सेक्सुअल कैरेक्टर स्टडी करेंगे। अभी तक तो आपको पता चल ही जाया होगा कि जब लो-, जब भी हम लोग फ्लोरल कैरेक्टर को स्टडी करते हैं, by via we are studying its sexual character. Floral character से हम लोग जस्ट सेक्सुअल कैरेक्टर्स को ही स्टडी करते हैं। अभी तो फिर यहाँ पर हम लोग लीफ का स्ट्रक्चर देख सकते हैं, लीफ। यहाँ पर हम लोग इसका स्टेम का स्ट्रक्चर देख सकते हैं या फिर स्टेम के फीचर्स देख सकते हैं। तो फिर मैं बोलना चाह रहा हूँ एक प्लांट में हजार एक कैरेक्टर्स होता है। अगर हम लोग उन सभी को अलग-अलग चुन चुन के क्लासिफाई करें तो फिर दिन से रात हो जाएगा, कोई काम का काम नहीं होगा। ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप लोग अकेले, मतलब कोई भी साइंटिस्ट अकेले इन सभी क्लासिफिके-, इन सभी कैरेक्टर्स को एक साथ पकड़े और उसको वेरियस ग्रुप में क्लासिफाई कर दे, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो फिर साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, साइंटिस्ट लोग क्या पीछे हट जाएँगे? साइंटिस्ट लोग पीछे हटने वाले लोग ही नहीं है। तो फिर साइंटिस्ट लोगों ने क्या किया, इन सभी कैरेक्टर्स के लिए, इन सभी कैरेक्टर्स के लिए अलग-अलग कोड्स को असाइन कर दिया, अलग-अलग कोड्स को असाइन कर दिया वेरियस कैरेक्टर्स के लिए। मतलब मैं बोलना चाह रहा हूँ फ्लावर कैरेक्टर्स में जितना भी कैरेक्टर्स रहेगा उनके लिए अलग-अलग कोड रहेगा, लीफ के लिए, लीफ के शेप के लिए अलग कोड, लीफ के कलर के लिए अलग कोड, स्टेम के स्ट्रक्चर के लिए अलग कोड, प्लांट के हाइट के लिए अलग कोड। प्लांट के में जितना भी कैरेक्टर पाया जाएगा, अगर प्लांट में एक सपोज एक प्लांट में 2000 कैरेक्टर, टोटल 2000 कैरेक्टर पाया गया, तो फिर उस प्लांट के लिए 2000 कोड या फिर उस पर्टिकुलर कैरेक्टर्स के लिए 2000 कोड्स असाइन किया गया। अलग-अलग कैरेक्टर के लिए अलग-अलग कोड असाइन किया जाता है। जो कि देख लीजिए, अगर सपोज मैंने मान लिया प्लांट हाइट के लिए, प्लांट हाइट के लिए मैंने एक कोड पकड़ लिया। अभी मैं बोलूंगा प्लांट ए और प्लांट बी में आप समझ लीजिए अच्छे से कैसे, आ, मतलब न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी काम कैसे करता है। मैंने पह-, पहले ये रफली बता दे रहा हूं, सुन लीजिए पेशेंट से। देखिए पहले प्लांट ए और प्लांट बी मैं पकड़ लिया, अभी मैं कैरेक्टर पकड़ रहा हूं प्लांट हाइट का। देखिए प्लांट ए और प्लांट बी में प्लांट हाइट मैच खा रहा है, तो फिर मैं बताऊंगा प्लांट हाइट के लिए एक कोड असाइन हुआ, वही कोड इस प्लांट के लिए भी असाइन किया जाएगा, क्योंकि both have same plant height. Because of this we can assign a similar code which resembles the plant height for both the plants. अभी देखिए लीफ का स्ट्रक्चर, यहाँ पर ब्रॉड एंड फ्लैटेंडेड लीफ पाया जाता है, पर प्लांट बी में देखिए small size tiny shaped leaves पाया जाता है। तो फिर लीव्स के लिए जो कोड है वो मैच नहीं खा रहा है। लीव्स के लिए मैंने यहाँ पर जो कोड दूंगा फ्लैटेंडेड लीव्स के लिए वो कोड यहाँ पर मैच नहीं खाएगा। तो फिर हम लोग ऐसे ही, हम लोग इसी तरह से वेरियस कोड्स को क्रॉस मैच करके हम लोग देखेंगे कि कौन सा कोड कौन से प्लांट्स के साथ मैच कर रहा है और उन सभी को लेकर एक जिसका मैच खाएगा, ऑब्वियसली जिसका मैच खाएगा उन सभी को लेकर एक टैक्सा में रख देंगे। तो फिर हम लोग न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी के अंदर लिख सकते हैं कि मैं इस कैरेक्टर्स को मिटा रहा हूँ, थोड़ा फ्लोरा कैरेक्टर्स को जरा मिटा दिया। अच्छा, हम लोग लिख सकते हैं कि codes are assigned for each characters, unique codes are assigned for each character. अभी हम लोग देख लेंगे this codes are cross matched, this codes are cross matched in order to put organisms having similar codes into a same taxa. तो फिर हम लिखेंगे codes are cross matched in order to put organisms into various taxa. अच्छा, ये हो गया हमारा कंप्लीट न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने बोला एक प्लान में 1000 से 2000 कैरेक्टर रह सकता है, तो फिर 1000 से 2000 कोड भी होगा, क्योंकि यूनिक कैरेक्टर का मैंने बोला यूनिक कोड होगा। अभी अगर आप लोग इसे हाथ से करने जाए, मैं जो पहले बोल रहा था अगर आप एक साइंटिस्ट इसे हाथ से करने जाए तो दिन से रात हो जाएगा, कोई भी काम नहीं होगा। तो फिर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे computers play an important role in numerical taxonomy, done easily with the help of computer, done easily with the help of computer. अच्छा ठीक है, तो फिर यहाँ पर आपका न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी कंप्लीट हो गया। अभी न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी पढ़ाते समय आप लोग एक चीज़ नोटिस किए होंगे, आप लोग एक चीज नोटिस किए होंगे कि यहाँ पर हम लोग फिर से सेक्सुअल और वेजिटेटिव कैरेक्टर को सेम इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, क्योंकि देखिए मैंने, मैं आपको समझाता हूँ, रुकिए। देखिए फ्लोरल कैरेक्टर, फ्लोरल कैरेक्टर जब भी हम स्टडी करेंगे तभी हम सेक्सुअल कैरेक्टर को स्टडी कर लेंगे, और जब लीफ या फिर स्टेम का मॉर्फोलॉजी स्टडी करेंगे तो फिर हम लोग वेजिटेटिव कैरेक्टर को स्टडी कर लेंगे। मतलब न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में we are giving again, again equal importance to sexual and vegetative character. We are giving equal importance to sexual and vegetative character. तो फिर मैं इसे फिर से लिख दूंगा, gives equal importance to। चलिए यह आपका कंप्लीट हो गया पूरा न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। चलिए ये आपके लिए न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी मिटाने से पहले और एक बार रिपीट कर देता हूं। तो फिर मित्रों न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में क्या कहा गया है? न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी में किया गया है कि प्लांट के जितने भी कैरेक्टर्स होंगे, प्लांट में जितने भी कैरेक्टर्स होंगे उनके लिए यूनिक यूनिक कोड असाइन किया गया है। जैसे कि अगर मैं प्लांट का फ्लोरल कैरेक्टर पकड़ लूं तो यूनिक अलग-अलग फ्लोरल कैरेक्टर्स के लिए यूनिक यूनिक कोड असाइन किया गया है, और लीफ के मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स के लिए भी अलग-अलग कोड असाइन किया गया है। तो फिर हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि unique code are assign for each and every characters. फिर हम लोग लिखेंगे this codes are cross matched. Codes को क्रॉस मैच करके हम लोग क्या करेंगे? कोड्स को क्रॉस मैच करके हम लोग देखेंगे कि कौन से प्लांट का कोड्स मैच खा रहा है, और जिन प्लांट का कोड मैच खाएगा उनको हम लोग उठा उठा के, हम लोग उनको उठा उठा के वेरियस टैक्सा में प्लेस्ड कर देंगे। तो फिर this is done by computer, क्योंकि इंसान अगर इसे करने जाए, अगर साइंटिस्ट लोग, हमारे भारत के साइंटिस्ट, अगर साइंटिस्ट लोग अगर इसको करने जाए तो फिर दिन से रात हो जाएगा, दिन से रात हो जाएगा, फिर भी कुछ काम का काम नहीं होगा। तो फिर this is done by with the help of computers. Computers इसको चुटकी में, चुटकी में कर देंगे। तो फिर दिस इज आपका पूरा कंप्लीट हो गया न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी। तो फिर इसे जल्दी से लिख लेंगे, फिर हम लोग जाएंगे साइटोटैक्सोनॉमी के ऊपर। इसे जल्दी से लिख लीजिए। चलिए आई थिंक अभी तक आप लोगों ने ये सारा चीज़ अबाउट न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी लिख लिया होगा। तो फिर मैं इसे मिटा देता हूँ। तो फिर अभी सभी हेडिंग दे लेंगे साइटोटैक्सोनॉमी।
अच्छा, साइटोटैक्सोनॉमी में हम लोग एग्जैक्टली किसका स्टडी करते हैं? साइटोटैक्सोनॉमी में हम लोग primarily chromosomal number, structure and behaviour को स्टडी करते हैं। इसीलिए साइटोटैक्सोनॉमी का और एक नाम हो जाएगा कैरियोटैक्सोनॉमी। क्यों? क्योंकि हम लोग यहाँ पर क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर, बिहेवियर एंड नंबर को स्टडी कर रहे हैं, मतलब मेनली क्रोमोसोम के मॉर्फोलॉजी को स्टडी कर रहे हैं। इसीलिए दिस क्लासिफिकेशन या फिर this taxonomy is also known as karyotaxonomy. तो फिर पहले उसे लिख देंगे, known as karyotaxonomy, also known as karyotaxonomy. तो फिर मैंने फिर क्या बोला, it is based on chromosomal number, structure and behaviour. Based on chromosomal number, structure and behaviour. Chromosomal number, structure and behaviour. अच्छा, मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं, हम लोग बोल सकते हैं अगर हमें इन सभी ऑर्गेनिजम्स को, मैं इन सभी ऑर्गेनिजम्स को पकड़ लिया, A B C and D, मैं इन सभी ऑर्गेनिजम्स को पकड़ लिया कि इन सभी ऑर्गेनिजम्स को मुझे एक टैक्सा में रखना है, तो फिर हम लोग क्या बोल सकते हैं, इन चारों ऑर्गेनिजम्स का क्रोमोसोम का number, structure and behaviour, in fact या फिर इन शॉर्ट क्रोमोसोम का मॉर्फोलॉजी सेम होगा, तभी हम लोग इन चारों ऑर्गेनिजम्स को, तभी हम लोग इन चारों ऑर्गेनिजम्स को एक टैक्सा में के अंदर रख सकते हैं, जब ये उनका chromosomal structure, number and behaviour या फिर इन शॉर्ट क्रोमोसोम का मॉर्फोलॉजी पूरा का पूरा मैच खाएगा, तभी हम लोग इन चारों ऑर्गेनिजम्स को एक टैक्सा के अंदर रखेंगे। तो फिर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट लिख देंगे कि it is chromosome which is used to classify organisms into various groups. अच्छा, तो फिर हम लोग बोल सकते हैं कि the basis of cytotaxonomy, basis of cytotaxonomy is chromosomal morphology. हम लोग क्रोमोसोम का मॉर्फोलॉजी स्टडी करेंगे, उसका number, shape and behaviour study करेंगे और स्टडी करके वेरियस ऑर्गेनिज्म को डिफरेंट डिफरेंट टैक्सा में प्लेस्ड कर देंगे या फिर क्लासिफाई कर देंगे। तो फिर आप इसे जल्दी से लिख लीजिए, फिर हम लोग आज के नेक्स्ट टॉपिक पर मूव ऑन करेंगे। इसके जल्दी से लिख लीजिए।
चलिए अभी हम लोग हमारा नेक्स्ट जो टैक्सोनॉमिकल सिस्टम है उसकी तरफ मूव ऑन करेंगे, जो कि है कीमोटैक्सोनॉमी। तो फिर सभी हेडिंग दे लीजिए कीमोटैक्सोनॉमी। कीमोटैक्सोनॉमी। अच्छा, कीमोटैक्सोनॉमी वर्ड सुन के ही आपके माइंड में फर्स्टली क्या आता है? आपके माइंड में फर्स्टली केमिकल सब्स्टिट्यूएंट्स आता है। मतलब here in chemotaxonomy we classify plants या फिर we classify organisms on the basis of chemical substituents present in that particular plants. तो फिर हम लोग लिख देंगे पहले ही based on chemicals found in particular plants, based on chemicals found in particular plants. अभी देखिए केमिकल्स भी प्लांट में दो तरीके का मेनली पाया जाता है, या फिर two types of chemicals are found in plants mainly. देखिए पहला हो जाएगा हमारा प्राइमरी मेटाबोलाइट्स और दूसरा हो जाएगा हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स। प्राइमरी मेटाबोलाइट्स जो होता है वो हर प्लांट्स में मोर और लेस सेम ही रहता है, वो ज़्यादा वेरी नहीं करता। पर जब सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का बात आ जाता है तो फिर हम कह सकते हैं वेरियस प्लांट या फिर different plant have different secondary metabolites. Different plants have different secondary metabolites, but primary metabolites are more और less same in every plants. वो प्राइमरी मेटाबोलाइट्स ज्यादा वेरी नहीं करता है, पर सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स जो होता है that are different in different plants. तो फिर हम इसे लिखेंगे जो प्राइमरी मेटाबोलाइट्स होगा, जो हमारा प्राइमरी मेटाबोलाइट्स होगा वो more और लेस सेम इन प्लांट्स। क्यों बोल रहा हूं ऐसा, प्राइमरी मेटाबोलाइट सेम क्यों है? प्राइमरी मेटाबोलाइट्स का एक एग्जांपल पकड़ लीजिए। सपोज मैं ग्लूकोज का एग्जांपल पकड़ लिया। अभी नीम के पेड़ का ग्लूकोज और आम के पेड़ में जो ग्लूकोज फॉर्म होगा उसका क्या अलग-अलग ग्लूकोज फॉर्म होगा? <laughs> आप बताइए, नीम के पेड़ में जो ग्लूकोज फॉर्म हो रहा है और आम के पेड़ में जो ग्लूकोज फॉर्म हो रहा है, क्या दोनों ग्लूकोज का कॉम्पोजिशन या फिर दोनों ग्लूकोज का केमिकल स्ट्रक्चर अलग-अलग होगा? सेम ही होगा। मतलब हम लोग कह सकते हैं कि primary metabolites are more और less same in every plants. Example एक दे देता हूं, ग्लूकोज। एग्जाम्पल हमारा हो गया ग्लूकोज। अभी हम लोग सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स को देख लेंगे। चलिए, Secondary metabolites. Secondary metabolites क्या बोला? Secondary metabolites are different in different plants, या फिर बेटर लिखेंगे changes from plant to plant, varies from plant to, marker ही हाथ से गिर जा रहा है, plant to plant, plant to plant, vary from plant to plants. अच्छा चलिए अभी एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का एग्जाम्पल पकड़ लेते हैं। सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का एक एग्जाम्पल हो जाएगा curcumin. Curcumin is a secondary metabolite which is only found in turmeric plant. तो फिर टर्मरिक प्लांट में सिर्फ कुरकुमिन पाया जाएगा और दूसरे कोई भी प्लांट में कुरकुमिन नहीं पाया जाएगा। तो फिर हम लोग लिख देंगे एग्जाम्पल इसका, curcumin found in turmeric. Curcumin is a chemical या फिर curcumin is a such a secondary metabolite which is only found in turmeric. तो फिर यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया कीमोटैक्सोनॉमी। चलिए कीमोटैक्सोनॉमी को भी हम लोग एक बार और एक बार रिवीजन कर लेते हैं मिटाने से पहले। देखिए मित्रों, कीमोटैक्सोनॉमी का बेसिस क्या है? कीमोटैक्सोनॉमी का बेसिस हो जाता है केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ प्लांट्स। अच्छा, प्लांट्स में कौन-कौन से टाइप ऑफ केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स पाए जाते हैं? प्लांट्स में एक तरफ पाया जाएगा प्राइमरी मेटाबोलाइट और एक तरफ पाया जाएगा secondary metabolite. Primary metabolite constant रहता है और उतना वेरी नहीं करता है फ्रॉम प्लांट टू प्लांट। पर जब हम सेकेंडरी मेटाबोलाइट की बात करेंगे तब हमारा ये वेरी करेगा from plants to plants. Different plants में डिफरेंट सेकेंडरी मेटाबोलाइट पाया जाता है, डिफरेंट प्लांट में डिफरेंट सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स पाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम नीम के और आम के पेड़ का ग्लूकोज पकड़ लिए तो क्या वो अलग होगा? वो तो दोस्त सेम ही होता है। पर दोस्त जब हम सेकेंडरी मेटाबोलाइट पर जाएंगे तो फिर कुरकुमिन एक ऐसा सेकेंडरी मेटाबोलाइट है जो कि बस हमारा टर्मरिक प्लांट ही प्रोड्यूस करेगा, वो आम का पेड़, नीम का पेड़, जाम का पेड़ प्रोड्यूस नहीं कर सकता है। बस वो टर्मरिक का प्लांट प्रोड्यूस कर सकता है, हल्दी का प्लांट प्रोड्यूस कर सकता है। तो फिर यहाँ पर आपका कंप्लीट हो गया पूरा कीमोटैक्सोनॉमी। कीमोटैक्सोनॉमी आपका यहाँ पर पूरा कंप्लीट हो गया। अभी आप इसे जल्दी से लिख लीजिए।
आई थिंक अभी तक आप सभी लोगों ने ये सारा चीज़ें नोट कर लिए होंगे and I think all of you have taken the notes of today's lecture. मैंने जो भी सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन के बारे में लिखाया, जो जहां पर मैंने artificial system, natural system and phylogenetic system of classification के बारे में आप लोगों को पढ़ाया, वो सारा नोट्स आप अच्छे तरह से अपने नोट कॉपी में नोट कर लिए होंगे। एंड अगर, अगर, अगर आपको लेक्चर देखने के समय जरा सा भी डाउट आया होगा, जरा सा भी डाउट आया होगा, तो फिर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर इन्फॉर्म करें। मैं उस आपके पर्टिकुलर डाउट को, हाँ हाँ तुम्हारे, तुम्हारे पर्टिकुलर डाउट को मैं नेक्स्ट वीडियो के जो लास्ट सेक्शन होगा उसमें कवर कर दूंगा। And thanks for attending my lecture.